raju pardesi bhakti चैनल सब लोग खोलिएगा और उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए।
चार साल पहले मैं न्यूज देख रही थी, बालाजी तिरुपति मंदिर के पुजारी ब्राह्मण ने अपनी बेटी की शादी किया। ध्यान से सुनना, और बेटी की शादी में सोना चांदी दान किया। कितना सोना दान किया बताएं आपको? न्यूज खोल सकते मोबाइल में कोई भी। एक क्विंटल तीस किलो सोना अपनी तीन बेटियों को दान किया। बालाजी तिरुपति मंदिर का पुजारी ने अपनी बेटी को दहेज में एक क्विंटल बीस किलो सोना दिया। कहां से आया? ना पुजारी की सर्विस है, ना उसका बिजनेस है, ना खेती है, ना मजदूरी है। हम भगवान को जो चढ़ाते भगवान कभी यूज नहीं करता कि करता है, कभी नहीं करता। भगवान की जान को खतरा होता है अगर आप सोने का हार चढ़ा दीजिए तो लोग काट के ही ले जा लेंगे। अगर सोने की मूर्ति चढ़ा दीजिए तो भगवान की मूर्ति चोरी हो जाएगी। एक बार मैं पुरी गई थी, जगन्नाथपुरी आपने नाम सुना होगा, मेरे आश्रम से छह सौ चार सौ किलोमीटर दूर, जहां मेरा आश्रम है चार सौ किलोमीटर दूर। तो वहां के पुजारी का बड़ा बड़ा फाइव स्टार होटल चलता है, बहुत बड़ा बड़ा होटल। एक नाइट का ढाई हजार पांच हजार रुपया लेता है सिर्फ रुकने का, एक आदमी का। खाने का चार्ज अलग से। हमने कहा कि ये जगन्नाथपुरी मंदिर के जो पुजारी, इनका इतना बड़ा बड़ा फाइव स्टार होटल चलता है, आखिर पुजारी करते क्या हैं? जब मंदिर के अंदर घुसे तो पता चला कि मंदिर में पुजारी बैठे हुए थे, पाँच सौ का प्रसाद चढ़ाइए, एक हजार का प्रसाद चढ़ाइए, इतना चढ़ाइए, उतना चढ़ाइए, चढ़ोतरी से ही फाइव स्टार होटल बना लिए। लेकिन हम एक बांस की झोपड़ी से पक्का ईंट का मकान नहीं बना पाए। अगर ये मंदिरों का पैसा समाज कल्याण के लिए लग जाए तो यहाँ भी शिक्षा हो सकता है। अमेरिका, चीन, जापान में मंदिर बहुत कम होते और मंदिर में कभी पैसा नहीं चढ़ता। वहां वहां पर स्कूल बनते हैं, धर्मशाला बनती है, हॉस्पिटल बनता है। वहां के बच्चे पढ़ लिख कर बहुत बड़े वैज्ञानिक बनते, डॉक्टर बनते, कलेक्टर बनते। हम लोगों के बच्चे को पैसे की जरूरत है पर गरीबी है, कहां से आए पैसा? इसलिए पैसे का उपयोग कीजिए, मंदिर में लगाइए चाहे नहीं लगाइए, वो आपकी श्रद्धा। पर अगर कोई गरीब बच्चा है, पढ़ने में तेज है, तो उसकी पढ़ाई में लगा दीजिए। अगर किसी की झोपड़ी है, पानी बरस रहा है झोपड़ी के अंदर, तो उसका छत ढलवा दीजिए। पर हमको जिंदा की सेवा करना नहीं आता।
आदमी भूखा मर रहा है, उसको खिलाएगा नहीं आदमी। ठंडी से कांप रहा है, उसे कोई कंबल दान नहीं करेगा, कोई वस्त्र दान नहीं करेगा। और जिसको पहनना ही नहीं कपड़ा, उसको लोग कपड़ा दान करते। हमारे देश में ऐसे ही भक्ति चलती। कबीर साहब ने इसी चीज का खंडन किया, इसीलिए बहुत लोग कहते कबीर पंथी नास्तिक होते, कबीर पंथी सच्चे आस्तिक होते। जो आत्मा को माने वो आस्तिक होता है। क्या माँ बाप देवी देवता नहीं होते? क्या संत देवी देवता नहीं होते? जो इतने बैठे हुए सब देवी और देवता है। अगर मुझे कुछ हो जाए तो कोई देवी देवता नहीं दौड़ेगा, पर ये देवी देवता दौड़ जाएंगे। एक बार मैं बस ट्रेन में बेहोश हो गई, अकेली सफर करती हूँ, बाईस साल हो गए अकेले भारत भ्रमण करती हूँ, अकेले। कभी कभी सहयोग से हमारे भाई राजू परदेसी जी हो जाते हैं, कभी कोई गायक हो जाता है, कभी कोई संत, कभी कभी होता है, नहीं तो अकेले ही चलती। तो अकेली थी, बेहोश हो गई। अब बेहोश हुई तो ट्रेन में जितना आदमी था, कोई पानी डालने लगा, कोई जूस लाने लगा, कोई फल खिलाने लगा, सारे लोग दौड़ गए कि एक अनजान लड़की, इसको हो क्या गया। कोई सिर मल रहा था, कोई पैर मल रहा था। जब होश आया तो आंखों के सामने मनुष्य देवता बैठे हुए थे सेवा। आज संसार में हम जो सुख और दुख भोग रहे हैं, ये अपने कर्मों के कारण है। हम अपना कर्म ठीक रखें। कोई हमको सुख दुख नहीं देता, भगवान हमको दुख नहीं देता, भगवान हमको सुख नहीं देता। हम अपने कर्म के कारण ही सुख और दुख दोनों भोगते हैं। जब भगवान श्री राम को चौदह वर्ष वनवास मिला तो लक्ष्मण को बड़ा गुस्सा आया केकई पर कि बहुत दुष्ट है, बहुत गाली दिया कि इसके जैसे दुष्ट नहीं, इसको मां कहना ही बेकार है। आज इसके कारण मेरे भैया राम देवता की तरह चौदह वर्ष वनवास जाएंगे, इस दुष्टता के कारण। बहुत गाली दिया। भरत ने भी खूब गाली दिया अपनी मां को कि तू मां कहलाने लायक नहीं है, तुझे मां कहने में भी शर्म आती है। जब भगवान श्री राम को पता चला, लक्ष्मण से कहा कि लक्ष्मण, ये केकई कारण नहीं है, ये तो निमित्त मात्र है, इसे बुरा कहना, दोष देना गलत है। कोई काहू ना सुख दुख दाता, निज कृत कर्म भोग सब भ्राता। ये मेरे ही कर्म का फल है, केकई तो निमित्त मात्र है, कारण बनी है, कर्म तो मेरा ही था।
और जब चौदह वर्ष वनवास काट के भगवान श्री राम अयोध्या वापिस हुए, सारी माताएं स्वागत में खड़ी हुई, तो सबसे पहले भगवान श्री राम केकई के ही चरण छूते हैं। मन में पाप नहीं, मन में कपट नहीं, मन मलिन नहीं, मन साफ था, इसलिए सबसे पहले केकई के चरण छुए। केकई सोच रही थी पता नहीं प्रणाम करेंगे कि नहीं करेंगे, मैंने चौदह वर्ष वनवास भेज दिया। पर भगवान श्री राम के मन में थोड़ा भी अंदर में विरोध नहीं था, घृणा नहीं थी, नफरत नहीं थी, प्रेम था।